आपके सामने ये अकाउंट कब बनेगा नहीं बनेगा अभी पता चल जाएगा, हो सकता है इस क्वेश्चन में बने, हो सकता है ना बने, तो वो चीजें आपको पता चल जाएगी। क्वेश्चन हर किसी को क्लियर है और आपकी बुक का क्वेश्चन नंबर 1 ही है ये। बुक कौन सा है सर? JR Monga. चलिए सर, कहता क्या है, P and company of Chennai sent goods to branch Hyderabad. यानी सर एक है ना पी एंड कंपनी है और एक इसका ब्रांच कहाँ है, हैदराबाद, ठीक है ना। अब आगे क्या कहता है, the branch sell goods cash और क्रेडिट, और जो ब्रांच है अपना सामान दोनों तरीके से बेचता है, नगद भी बेचता है और उधार भी बेचता है। All the proceeds realise, proceeds मतलब sale by the branch send to head office, जितने भी हमारा सामान बिकेगा ना, ब्रांच क्या करेगा उसको भेज देगा। किसको भेज देगा? हेड ऑफिस का। एक्सपेंस मीट बाय, यानी खर्चे जो होगा वो ब्रांच नहीं करेगा, वो कौन करेगा, तो इसका मतलब सारे खर्चे आएंगे, ठीक है। आगे कहता है एक्सेप्ट पेटी कैश, बोलता है भाई पेटी कैश ब्रांच को खुद ही करना होगा, बाकी सारा वो करेगा। आगे कहता है which meet by the branch out of the cash sent by head office, जितना कैश पेटी कैश भेजेगा उस पेटी कैश में से वो खर्चा माइनस कर लेगा। The branch keep sales, branch जो है sales journal and debtor ledger, तो यानी जर्नल एंड डेटर लेजर मतलब डेटर सिस्टम फॉलो कर रहा है ब्रांच, जो सेल है डेटर सिस्टम से है। The following list of transaction has been available in the month of March, March के महीने का है। तो सबसे पहले देखो ओपनिंग बैलेंस दे रखा है, तो हमें क्या करना चाहिए, यहां पे लिख लें टू ओपनिंग, है ना। तो सारे के सारे एसेट्स को लिख लेते हैं। क्या क्या है हमारे पास, स्टॉक कितने का है, 5000 का। उसके बाद डेटर यहां लिख लेते हैं कितने का है, हाँ 35,000, 35, 3500। इसके बाद पेटी कैश यहीं पे आएगा। होता क्या है, ये कुछ बच्चों के माइंड में होगा क्वेश्चन, इसके लिए मैं अलग से बताऊंगा। 150 और बस। कहता है गुड सेंड टू ब्रांच, बताओ किधर आएगा, डेबिट साइड में, टू गुड सेंट। याद है ना क्या बोला था, गुड सेंट कितने का है, 40,000। आगे कहता है goods return by branch, branch ने रिटर्न किया तो किधर आएगा, क्रेडिट में बाय गुड्स रिटर्न, कितने रुपए, 2500। ठीक है चलो पढ़ते जाते हैं, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। कैश सेल्स, कैश सेल्स कहाँ जाएगा, रेमिटेंस में, कितने? 15,000। आगे कहता है cash receive from ledger account, ledger का मतलब डेटर से है। कैश रिसीव फ्रॉम कहाँ गया sir? Ledger account. Ledger account मतलब किससे है? डेटर से। तो कलेक्शन फ्रॉम डेटर आ गया, कितने? 33,000। एसेट्स होता है पेटी कैश ना हमारा, एसेट्स। मैंने कहा सारे एसेट्स यहां लिखने हैं। अब पेटी कैश एसेट्स होता है, कुछ बच्चों को याद होगा 11th का, कुछ को नहीं होगा, तो इसको अगली क्लास के लिए थोड़ा बचा के रखोगे, अगली क्लास में पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा कि कैसे एसेट्स है ये, ठीक है ना। आगे देखा जाए तो goods return by debtor, debtor ने रिटर्न किया। अब सर एक बात बताना, जो डेटर से हमें कलेक्शन हुआ यहां भी आएगा और यहां भी आएगा, है कि नहीं? अगर डेटर अकाउंट बना रहे हैं हम। क्वेश्चन में बोला prepare branch accounts goods sent to branch, branch account बनाना है, गुड्स सेंट, गुड्स सेंट हम बाद में सीखेंगे, सिर्फ पहले ब्रांच अकाउंट बोला गया, डेटर अकाउंट नहीं बनाना। अब आप देखो कई बार क्वेश्चन बोलेगा और नहीं भी बोलेगा तब भी डेटर अकाउंट बनाना भी पड़ सकता, नहीं बनाना। मैं लिख लेता हूँ कैश कितना सेंड किया हमने। उसके बाद बोलता है सेल्स रिटर्न कस्टमर ने कर दिया, तो यहीं आएगा सेल्स रिटर्न। कितने करें sales return, goods return by debtor 3000। Discount भी यहीं आ जाएगा, बैड डेट्स भी यहीं आ जाएगा। कितने बैड डेट्स हैं? 1500। इसके बाद क्या है, branch expense meet by HO, salary and wages किधर आएगा? टू साइड 5000। इसके बाद रेंट एंड रेट, रेंट कितने? 3000। टेलीफोन 1000। इसके बाद अदर, भाई कुछ होगा हमें क्या लेना देना, उसके चक्कर में थोड़ी ना पड़ना, बता दो सर अदर क्या है, कितने। अब देखते हैं आगे, <clears throat> ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब cash send to branch for petty cash. अब हमें हेड ऑफिस ने कुछ कैश सेंड किया है, किसके लिए? पेटी कैश, उसको यहां पे लिखना है। इसके लिए मैंने बोला इसके लिए आपको एक क्लास का वेट करना पड़ेगा। जो भी हेड ऑफिस पेटी कैश भेजेगा हमें खर्चे के लिए यहां लिखना है। पेटी कैश कितने हैं? 1200। ठीक है, क्यों लिखना है सर? क्योंकि इसको मैं अगली क्लास में पूरे डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा कि क्यों यहां आता है। इसके करने के दो तरीके होते हैं, इसके भी दो मेथड्स है पेटी कैश के, तो दोनों ही लेके चलना पड़ेगा मुझे। ठीक है, अब आगे देखते हैं। <clears throat> Closing balance, stock आ गया तो इधर आ जाएगा ना बाय में, बाय बैलेंस क्या क्या आ गया? स्टॉक कितने का? 9000। इसके बाद डेटर कितने का? 6000। इसके बाद पेटी कैश कितने हो गए?
100 रुपए। और कुछ है? बस। अब देखो हमें डेटर का ओपनिंग बैलेंस भी पता है और क्लोजिंग भी पता है। बाय डेटर बैलेंस, सॉरी मैं यहां पे लिख लेता हूं रफली एक, by balance to balance BD। पता है बैलेंस बीडी? बिल्कुल पता था डेटर का 3500, और बाय बैलेंस सीडी पता है, बैलेंस सीडी बिल्कुल पता है कितना था हमारा 6000। अब यहां से सब कुछ पता है तो यहां बैलेंसिंग फिगर निकलेगा क्रेडिट सेल्स। अब आप ध्यान से देखो ना, तो डेटर में अगर आपको एग्जामिनर कई बार ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस ना दे, क्या इस पूरे अकाउंट में क्लोजिंग बैलेंस यूज हो रहा है? हो रहा है। तो अगर आपको यहां पे क्लोजिंग डेटर की जगह पे वो क्वेश्चन मार्क लगा देता है, भैया हम नहीं बता रहे, तो डेटर से निकाल के लिखते हैं। अगर आपको ये कैश ये वाला बैलेंस ना दे तो फिर आपको इस अकाउंट को बना के बैलेंसिंग फिगर निकाल के फिर लिखते। अगर ये दोनों चीजें दे रहा है, तीन चीज, तीसरा ओपनिंग बैलेंस, अगर ये तीनों चीजें आपको मिल रहा है, ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस और कलेक्शन फ्रॉम डेटर, जो कि यहां यूज हो रहा है, ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस और कलेक्शन फ्रॉम डेटर, अगर ये तीनों चीजें क्वेश्चन में दे रखा है तो नो नीड टू प्रिपेयर। तो डेटर अकाउंट बनाने का एक ही पर्पस है कि अगर बैलेंस सीडी नहीं है तो यहां से फाइंड करके यहां यूज करेंगे, अगर आपको कलेक्शन फ्रॉम कैश नहीं है तो यहां से बैलेंसिंग फिगर निकाल के करेंगे, और अगर ओपनिंग बैलेंस नहीं है तो यहां से बैलेंसिंग फिगर निकाल के करेंगे। तो जरूरत नहीं है बनाने की, लेकिन फिर भी क्वेश्चन कहता है कि आपको ब्रांच अकाउंट और डेटर अकाउंट बनाने ही बनाने हैं, तब आप बना देना डेटर अकाउंट। अगर नहीं बोला है, जैसे इसमें नहीं बोला गया और हमें जरूरत भी नहीं है, तो ये बनाने की कोई जरूरत नहीं था। ठीक है, तो मैं यहां से इसलिए फिलहाल के लिए इस डेटर अकाउंट को हटा दें। वैसे तो क्वेश्चन हो ही गया, हटा के फायदा क्या है फिर, है ना। चलिए अब टोटलिंग कर लेते हैं बस। 18 नंबर पे क्वेश्चन आएगा ऐसा, कितने ये हो जाएगा टोटल, इसका टोटल, इसका नीचे 100, ये हो गया 40। बस अब टोटल कर लेते हैं, 65 600, ये कितना आ गया, और यहां आ जाएगा 2 प्रॉफिट, माइनस कर लेते हैं, जरूरी नहीं है प्रॉफिट आए, लॉस भी आ सकता है, ध्यान रखना। ये आ रहा है मेरा 5250, 5250। तो एक बार देख लीजिए कैलकुलेशन, क्या आ रहा है, ठीक है। तो क्या आ गया हमारा ये प्रॉफिट जो निकालना था, क्या है, नहीं नहीं नहीं, ये प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो चैप्टर मेरे हिसाब से मुश्किल और ये आपके हिसाब से भी मुश्किल नहीं होना चाहिए, लेकिन कंडीशन यही है कि एक दो छोटे छोटे पॉइंट्स बढ़ेंगे इसमें। आईपी वाले के अंदर एक छोटा सा पॉइंट आ जाता है जो कि बहुत सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है, एड ऑन होगा। तो अगर मुझे, क्योंकि बच्चा जो होता है ना सेमेस्टर 1 में जब आता है तो वो कहता है कि सर 11वीं वाली अकाउंट्स है सारी, मानते हैं कि भाई 11वीं वाली अकाउंट्स बहुत सारी हैं, लेकिन 11वीं वाली अकाउंट्स को इतना एडवांस बना रखा है 11वीं और 12वीं वालों को, जिसमें बच्चा कर नहीं पाएगा। जैसे फाइनल अकाउंट टाइम लगेगा, इसमें कम टाइम लगेगा आपका एग्जाम में, 3 घंटे ही मिलेंगे 5 क्वेश्चन करने को। तो बच्चा क्या करता है, फाइनल अकाउंट पूरे टाइम पे ना फाइनल अकाउंट करके जाता है, जिसकी वजह से मार्क्स कम आते हैं। एनपीओ बच्चा करके नहीं जाता, थोड़ा सा टफ चैप्टर लगता है उसको। डेप्रीशिएशन अब जितना 11th में करा था उससे तो कहीं एडवांस लेवल पे आ गया है डेप्रीशिएशन, ठीक है, लेकिन फिर भी बच्चों का मानना है। थियोरिटिकल पोर्शन भी एडवांस लेवल पे आ गया है। तो जो आप स्टार्टिंग के बुक देखोगे ना, तो कई बार परसेप्शन ये होता है बुक के शुरू से लेके शायद 7 या 8 चैप्टर आपको सारा 11वीं का सिलेबस दे रखा है। इसके पीछे कारण है, कारण ये है du को ऐसा क्यों सिलेबस में डालना पड़ा, क्योंकि bcom के अंदर आर्ट्स वाला बच्चा भी आता है और कॉमर्स वाला भी आता है और साइंस वाला भी आता है। अब भाई कॉमर्स वाला बच्चे तो सीधा फाइनल अकाउंट से स्टार्ट करते ही अपना कहानी, क्योंकि उसने पहले पढ़ रखा है trading, P and L, V and L, balance sheet, depreciation. लेकिन आर्ट्स वाला बच्चा तो कर ही नहीं सकता, सोचो वो कर पाएगा क्या? साइंस वाला बच्चा कर पाएगा क्या? तो साइंस और आर्ट्स वालों के लिए वो चीजें बनी हुई है, 11th वाले पोर्शन को पढ़ लो तभी आगे बढ़ पाओगे। इसलिए उसमें से एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाता है। एग्जाम में पूछा जाएगा क्या आपका, मैं पूरा एग्जाम का पूरा पैटर्न भी बता दूंगा कि किस में से क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कितने पूछे जाएंगे, वो बाद में, ठीक है। क्लियर है यहां तक? कृष्णा सर ऐसा फॉर्मेट भी याद कर, फॉर्मेट याद करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ऑटोमेटिकली हो जाना है, कोई फॉर्मेट याद करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। पहले बताइए इसमें कोई डाउट? क्लियर पूरा? तो एक बार फटाफट से आप नोटिंग करिए, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 है ये क्वेश्चन मैं देख लेता हूं एक बार आपको करने के लिए दिया जाए। When goods supplied at cost price, एक बार ये ट्राई करके आइएगा क्वेश्चन नंबर 2 होमवर्क में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 होमवर्क में बिल्कुल सेम है, वही चीज है। देखेंगे तो आपका गुड्स रिसीव फ्रॉम ABC, तो रिसीव है तो सेंट हो गया, ये गुड्स रिटर्न हो गया, कैश सेल्स हो गया, क्रेडिट सेल्स हो गया, अलाउंसेस टू कस्टमर, ये डिस्काउंट होता है, इस बात का ध्यान रखना, ये डिस्काउंट होता है, ठीक है। जनरल ट्रेड चार्जेस खर्चे है, रिटर्न फ्रॉम कस्टमर हो गया, बैड डेट्स हो गया, डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर हो गया, cash receipt debtor, rent rates, wages, सारी चीजें लगभग वही है। मुझे लगता है इसके नीचे का पार्ट मिसिंग है, देखना बुक में इसके नीचे भी है कुछ क्या, ये इतना ही है, ये इतना ही है। चलो ये होमवर्क में रहेगा। तो चलिए फटाफट से आप नोट करना स्टार्ट करिए, नोटिंग का काम।